होरर एनिमे यामिशिबाई की तीसरी कहानी शुरू होती है तोशिहरू अपने ममी पापा के साथ गाउ में अपने नाना के घर जाने से रस्ते में उन्हें एक बिल्ली मिलती है जो की उन्हें कहता है प्लिस चैनल को सब्सक्राइब करके जाना तो जब तोशीहरू बाहर खेल रहा था तब उसके नाना घर के बाकी सदर्सों को बुला कर हसी के माध्यम से शांत, नामक एक परमपरा समझाते हैं जहां घर के सब बयस्क लोगों को पूरी रात जाक कर बंद कमरे में हसने और खुश रहने का नाटक करना पड़ता है ताकि तोशीहरू के पर दादा के भूत को घर से दूर रखा जाए उस राद वो बातरूम जाने के लिए उत्ता है और उत्सुकता से उस कमरे में जाकता है और देखता है कि सब बयस्क लोगों भयानक माक्स पहन कर हस रहे थे ये देखकर तोशीहरू भाई से पीछेहर जाता है जिससे पीछे का दर्वाजा खुल गया पूरा परिवार भैवित होकर देखता है कि छाया में से एक आकरिती बनती है और उन पर जपतती है